akola 24 NEWS, एक कदम भ्रष्टाचार के खिलाफ।
गणेशोत्सव एवं ईद मिलादुन्नबी को नियमों के दायरे में रहकर मनाया जाए, पुलिस अधीक्षक बच्चनसिंह ने अकोटवासियों से किया आह्वान। हाल ही में शुक्रवार के रोज अकोट शहर पुलिस थाने में शांतता समिति की बैठक बुलाई गई थी, जिसमें पुलिस अधीक्षक बच्चनसिंह ने कहा कि गणेश उत्सव मंडल और ईद मिलादुन्नबी हर साल भव्य और दिव्य तरीके से मनाया जाता है, लेकिन जिस तरह से अकोट में कावड़ यात्रा समय के पहले ही शांतता रूप से मनाई गई, ये बात सराहनीय है। हिंदू मुस्लिम एकता की भावना के साथ होने वाले त्योहारों को नियमों के दायरे में रहकर मनाया जाए, बाहर के वीडियो पर भरोसा न करे और ऐसे आपत्तिजनक वीडियो को अपने ग्रुप में शेयर ना करें, जिसके कारण कानून व्यवस्था न बिगड़े, इसका सभी को ध्यान रखना होगा। पुलिस हर किसी के लिए सदैव तत्पर है, कोई भी व्यक्ति नियमों के बाहर ना जाए, नहीं तो नियम अनुसार सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं। डीजे नियम अनुसार बजाए जाए, कोई भी नियम न तोड़े, इस बात का ख्याल रखे। ऐसी जानकारी शांतता समिति की बैठक में पुलिस अधीक्षक बच्चनसिंह ने दी और गणेश उत्सव व ईद मिलादुन्नबी मंडल की सभी समस्याओं को सुनी। इस अवसर पर उप विभागीय अधिकारी मनोज लोनारकर और उप विभागीय पुलिस अधिकारी अनमोल मित्तल, अकोट शहर पुलिस थाने के थानेदार अमोल मालवे ने भी गणेशोत्सव और ईद मिलादुन्नबी मंडल के पदाधिकारियों को नियमों के संबंध में महत्वपूर्ण निर्देश दिए। इस समय एमएससीबी के कार्यकारी अभियंता अनिल उइके, अकोट ग्रामीण पुलिस थाना के थानेदार किशोर जूनगरे, अकोट नगर परिषद के शाखा इंजीनियर दिनेश थेलकर, खतीब महावितरण के राठी उपस्थित थे। इस शांतता समिति की बैठक में शांतता समिति के सदस्य व गणेश उत्सव व ईद मिलादुन्नबी मंडल के पदाधिकारी व पत्रकार बांधव नागरिक बड़ी संख्या में उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन अकोट एसडीपीओ कार्यालय के पीएसआई गणेश पाचपोर व अकोट शहर पुलिस थाने के एपीआई अभिषेक अंधारे ने माना। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए अकोट शहर पुलिस थाने के डीबी प्रमुख तथा पीएसआई अख्तर शेख, खुफिया विभाग के विजय राजनकर, गणेश कवड़े, अनिल शिरसाट, गणेश धुर्वे ने मेहनत की है। akola 24 NEWS के लिए अकोट से सैयद अहमद की खास रिपोर्ट।